Hey dear friend, this is Ali and you're watching Online Future YouTube channel. So welcome to another brand new video. So dear friend, video start करने से पहले एक छोटी सी गुजारिश है, आपने अभी तक हमारे चैनल को Subscribe नहीं किया तो जल्दी से इस चैनल को Subscribe कीजिए। साथ में एक छोटा सा बेल आइकन होगा, उसको प्रेस करना बिल्कुल मत भूलें, ताकि फ्यूचर में जैसे ही कोई न्यू अपडेट हो तो सबसे पहले बड़े आसानी के साथ आप तक पहुंच सके। बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलना। सो डियर फ्रेंड, मिलते हैं अपने पीसी पर और आज की वीडियो का आगाज़ करते हैं। थैंक यू फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।
Hey dear friend, this is Ali and you're watching Online Future YouTube channel. So welcome to another quick quest guide. तो आज की जो हम क्वेस्ट कंप्लीट करने जा रहे हैं, क्वेस्ट का नाम है zoger Flesh Eater। तो ये क्वेस्ट की लॉट ऑफ रिकमेंडेड आइटम्स हमें चाहिए, बट मैं आपको चंद चीज़ों से भी ये क्वेस्ट करके दूंगा। आपने यूट्यूब से ये जिन्होंने की हैं बेशक उन्होंने देखी होंगी, बहुत सारी चीज़ें इसमें यूज़ होती हैं, लेकिन मैं आपको चंद चीज़ों में ही ये क्वेस्ट कंप्लीट करके दूंगा। ठीक हो गया। उसके बाद इस वीडियो को एंड तक लाजमी देखिएगा, क्योंकि एंड में मैं आपको बताऊंगा जब हम जंगल पोशन क्वेस्ट कर रहे थे तो उसके दौरान मैंने आपको कहा था कि दो दो लीव्स या इस तरह से जो सी चीज़ें हैं वो आप एक्स्ट्रा ले लें, वो किस काम आती हैं। तो इस क्वेस्ट में मैं आपको बताऊंगा वो किस काम आती है, लेकिन पहले हम अपनी क्वेस्ट का आगाज़ करते हैं। तो जो मैं आपको चीज़ें बताऊंगा आप वही यूज़ करो तो बेहतर है, क्योंकि इसमें बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो कि बेकार सी हैं। ठीक है, नंबर वन पे आपको बताऊंगा कम से कम आपको नौ से चौदह इन्वेंट्री स्पेस आपकी खाली होनी चाहिए। ठीक, उसके बाद डियर फ्रेंड यहाँ पे क्वेस्ट की बात की जाए, big jumpy bird hunting quest होनी चाहिए आपकी। ठीक है, जंगल पोशन क्वेस्ट होनी चाहिए। स्किल्स की बात की जाए, फोर आपकी स्मिथिंग होनी चाहिए, थर्टी आपकी फ्लैचिंग होनी चाहिए हर हाल में। ठीक है, आइटम नीडेड की बात की जाए डियर फ्रेंड, तो यहाँ पे आपको चाहिए जी कम से कम एक हैमर, एक्स, वुल्फ बो एक। ठीक है, उसके बाद बो स्ट्रिंग कम से कम दो सौ आपके पास फीदर होने चाहिए, फिफ्टी आपके पास नेल्स होने चाहिए। ठीक हो गया। उसके बाद आप प्रेयर पोशन रख सकते हो, स्टेमिना पोशन भी रख सकते हो। ठीक है, इतनी चीज़ें हमें लेके जानी है, ठीक है। उसके बाद रिकमेंडेड आइटम में वेट रिड्यूस आर्म आर्मर आप यूज़ कर सकते हो, कुछ फूड चंद एक पीस रख सकते हो, ठीक हो गया। रिस्टोर पोशन रख सकते हो। और टेलीपोर्टेशन मेथड में वन या नील टेलीपोर्ट आपके पास होना चाहिए, नहीं तो आप आ, मिनी अगर गेम आपने अनलॉक की हुई है तो उसकी मदद से आप जा सकते हो, या डियर फ्रेंड आप सिंपल रिंग ऑफ ड्यूलिंग आप यूज़ कर लो। Castle Wars से आप नीचे की तरफ आ जाओ। ये क्वेस्ट जो स्टार्ट होगी ये क्वेस्ट होगी Jiggig से, और Jiggig कहाँ है और किस जगह से हमें मिलेगा, ठीक है, मैं आपको अभी दिखा देता हूँ डियर फ्रेंड। सिंपल आपने अगर आपको नहीं मिल रही कोई चीज़ तो आप इधर से सर्च करके भी लिख सकते हैं, ठीक है, नहीं तो मैं आपको अभी वहाँ पे ले जाता हूँ, ठीक हो गया। तो क्वेस्ट डियर फ्रेंड हमारी स्टार्ट होगी बिल्कुल ये Castle Wars जो है इसके साउथ पोजीशन में, इस जगह पर, ठीक है। इधर से हमारी क्वेस्ट का आगाज़ होगा। तो चलिए मैं वहीं पे मिलता हूँ आपको। मैं रिंग ऑफ ड्यूलिंग से राइट क्लिक करता हूँ और चलता हूँ जी Castle Wars। तो हम सीधा इस जगह पर आ जाएंगे, ठीक। तो इधर से रनिंग करवाता हूँ मैं इसको और इस जगह पर लेके आता हूँ जहाँ पे हमारी क्वेस्ट का आगाज़ होगा। तो डियर फ्रेंड आप ऐसा करो, आप कोई छोटा मोटा आप गियर यूज़ कर लो। रेंजिंग गियर यूज़ आपने करना है, वो आप ब्लू डिहाइड बॉडी आप ले सकते हो और बाकी सारी ऐसी चीज़ें ले सकते हो, क्योंकि रेंज के साथ हमने यहाँ पे थोड़ी बहुत फाइट करनी है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको बहुत सारे ये मोटे ताज़े बंदे नज़र आएंगे, लेकिन आपने यहाँ पे टॉक करनी Grish के साथ। ये रहा जी Grish, इससे आपने टॉक करनी है। स्पेस प्रेस करके डियर फ्रेंड रखना है। ऑप्शन नंबर थ्री, उसके बाद dear friend option number four, then option number two and option number one. ये हमें टू या थ्री चीज़ें दे देगा, मतलब कुल मिलाकर फाइव चीज़ें दे के देगा। कुछ खाने के लिए दो अपने इसने रिस्टोर पोशन दे दिए, थ्री आपको मिल गया जी कुक्ड चंपी मिल गया यहाँ से, ठीक है, ओके हो गया। अगर क्वेस्ट्स देखें तो यहाँ पे जी एंड पर हमारी ये क्वेस्ट होगी, ये तो क्वेस्ट भी यहाँ से हमारी स्टार्ट हो गई, ओके हो गया। उसके बाद डियर फ्रेंड आपने बिल्कुल ईस्ट की तरफ जाना है, यहाँ पे एक गार्ड मिलेगा, उससे आपने टॉक करनी, क्योंकि इधर से हमारा गुजरना मुश्किल है। तो आपने ये ऑगरी गार्ड से, ऑगर गार्ड से आपने करना है जी टॉक। तो ये क्या करेगा, ये इसको तोड़ देगा और आपको रास्ता बना देगा, ठीक है। उसके बाद डियर फ्रेंड आपने अंदर जाना है, यहाँ पे आपको बहुत सारी हिट करने की कोशिश करेंगे। अगर आपका लो लेवल है तो प्लीज़ आप अपने साथ कुछ स्टेमिना पोशन ऐसी चीज़ें लेके जाएं। अंदर आ जाना बिल्कुल आपने। यहाँ पे एक डंजन का निशान होगा, आपने नीचे चले जाना, इससे क्लाइंब डाउन कर जाना। देन डियर फ्रेंड आपने वेस्ट की तरफ रनिंग करनी है। आप देख सकते हो मिनी मैप में ये बड़ा सा एक ब्लैक सा होल नज़र आ रहा है, इससे आपने वेस्ट नॉर्थ की तरफ रनिंग करना है, स्टार्ट कर देना, ठीक है। और जैसे ही इधर आएंगे तो एक कट सीन आ जाएगा। यहाँ पे आपको थ्री चीज़ें मिलेंगी। एक ये स्केलेटन होगा जो गिरा होगा, ठीक है, एक ये कैफन होगी, ठीक है, यानी कि कब्र होगी, और एक हमने सर्च करना है डियर फ्रेंड इसको, ये ब्रोकन लैंटर्न को। तो मेक श्योर कि आपके पास जो है इन्वेंट्री स्पेस लाजमी खाली हो। तो डियर फ्रेंड यहाँ पे हमने थ्री चीज़ों को सर्च करना है, ठीक है। एक ये ब्रोकन लैंटर्न को, एक इसके साथ स्केलेटन पड़ा है, और एक ये ऑगर कैफन है, ठीक है। तो पहले मैं इसको सर्च करता हूँ, तो इससे हमें एक पेज टाइप मिल जाएगा, ठीक हो गया। इस पेज को आपने रीड करना है एक दफ़ा, बस क्लिक करना है, रीड तो क्या बस क्लिक करना है, उसके बाद स्पेस प्रेस करनी है। देन डियर फ्रेंड आपने जैसे स्केलेटन को सर्च करना है तो यहाँ पे एक बॉस आ जाएगा। तो मैं अपने मतलब ये एक्स को इक्विप कर लेता हूँ क्योंकि मेरे पास मैं लाना भूल गया हूँ यहाँ पे कोई भी चीज़, बाकी इतना ख़ास वो बॉस नहीं होगा, छोटा सा ही होगा, उसको किल कर लेंगे। तो इसको सर्च करते हैं तो एक ये आ जाएगा, बॉस आ जाएगा, इसको आपने किल करना है। सिर्फ थर्टी नाइन लेवल का होगा। जैसे ये किल हो जाएगा तो इसने अपना बैक ड्रॉप करना है, इसके अंदर से हमें दो चीज़ें और मिलेगी। तो ये देखिए इसने बैग गिराया, इसको आपने बैक पैक को आपने आ, पकड़ लेना, अपनी इन्वेंट्री में रख लेना है, ठीक है। उसके बाद इसको आपने क्या करना है, क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे डियर फ्रेंड तो हमें दो चीज़ें मिलेंगी, एक नाइफ़ हमें मिल जाएगा, ठीक है, और एक ये हमें रूटीन फूड मिलेगा। इसको आपने ड्रॉप कर देना, हमें ये एक कप मिलेगा। ये आई थिंक इसका नाम है जी dragon इंटेंकड, ठीक है। ये हमें दो चीज़ें मिल गई। फिर डियर फ्रेंड लास्ट टाइम हमने इधर इस कैफन को सर्च करना है, ठीक है। तो यहाँ पे आपकी जो स्ट्रेंथ है वो काम आ गई। अगर आपकी स्ट्रेंथ बिल्कुल लो है तो आप ये नहीं कर सकोगे, तो बेहतर है आप रिस्टोर पोशन इस तरह से रखें, बल्कि वो आपको मिल ही जाएगा रिस्टोर पोशन। ये देखें आपके पास आ गया ये। उसके बाद डियर फ्रेंड जैसे इसको एक दफ़ा सर्च करना है, फिर आपने इस नाइफ़ को इसके ऊपर यूज़ करना, फिर अगेन इसको सर्च करना।
ट्राई करना है इसको ओपन करने की। ये बहुत हैवी वो बोल रहा है हमारा प्लेयर। तो फाइनली इसको हमने ओपन कर लिया। इसको फिर जब ये ओपन हो जाएंगी इसको आपने करना है सर्च, तो हमें ब्लैक कलर का एक डायमंड मिल जाएगा। ये कुछ ब्लैक जम्स इस तरह से मिलेगा, ठीक हो गया। तो डियर फ्रेंड आप देख सकते हो, मैं आपको लेवलिंग में दिखा देता हूँ। तो ये हमारी जो है ना डिफेंस और स्ट्रेंथ पर ये इसको ज़ोर लगाने से ज़्यादा हमें हिट होगा, ठीक हो गया। अब डियर फ्रेंड यहाँ से हमने यानिल जाना है, तो उसका मैं टेलीपोर्ट आपको मेथड बता देता हूँ। यानिल बिल्कुल पास है क्रिस्टल वार के, आप ड्यूलिंग की मदद से भी यहाँ से चल के जा सकते हो, या सिंपल आप नाइटमेयर जोन मिनी गेम से भी आप यहाँ पे जा सकते हो, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा, या आप फेरी रिंग के ज़रिए सी आई क्यू यूज़ करके वहाँ पे जा सकते हो। तो मैं नाइटमेयर जोन से मिनी गेम से वहाँ पे टेलीपोर्ट हो जाऊँगा, ठीक है। तो आपको मैंने तीनों ही मेथड बता दिया, ड्यूलिंग की मदद से भी आप वहाँ पे जा सकते हो। ओके डियर फ्रेंड, तो हम नाइट तो हम नाइटमेयर जोन में आ गए हैं, ठीक है। तो हम हमने जाना कहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ। हमने ये विजिटर गिल्ड जो है इसके सामने आना है, तो मैं बिल्कुल पास ही है, तो यहाँ से चल के आते हैं। बैंक जो होगा इसके सामने है, ठीक है। तो आप देख रहे होगे कि आपका जो हिट पॉइंट है वो अफेक्ट कर रहा होगा येलो हिट के साथ। तो इसको क्लीन करने के लिए मैं आपको बताऊंगा क्या करना है हमें, लेकिन पहले हम ये काम अपना कंप्लीट कर लेते हैं, फिर मैं आपको दिखाऊंगा, ठीक हो गया। तो यहाँ पे आपने आ जाना है, तो आपके सामने एक बेल नज़र आएगी, ये विजिटर गिल्ड के सामने बिल्कुल, इसको आपने प्रेस करना है, बेल देनी, तो यहाँ पे एक विजिटर आ जाएगा। आपने क्या करना है, इससे टॉक स्टार्ट कर देनी। तो ये दो चीज़ें चेक करेगा हमसे, एक जो वाइट पेपर है और दूसरा जो डार्क कलर का हमारे पास ये आया है, जम्स आया, ठीक हो गया। उसके बाद कोई भी ऑप्शन आया डजेंट मैटर, आपने क्या करना है, आपने इधर बिल्कुल नॉर्थ पोजीशन में जाना है और सामने एक रूम होगा, ये देखिए इसका डोर ओपन ही है, इसके अंदर जाना है और जाके इस सीढ़ियों को क्लाइंब अप करना है।
तो डियर फ्रेंड, यहाँ पे मैं एक छोटी सी बात क्लियर कर देता हूँ। अगर आपका डिफेंस और ये सब कुछ लो है तो आप सिंपल एक काम करो, मैं अभी आपको दिखा देता हूँ। यही मैं आपको दोबारा से स्टार्ट करूँगा। आपने क्या करना है, यहाँ से राइट क्लिक करना है और क्लिनिक वार्स जाना है यहाँ पे, ठीक है। जैसे ही आपने यहाँ पे आ जाना है तो आप सिंपल डियर फ्रेंड यहाँ पे एक हॉल होगा, पोर्टर होगा, आपने बिल्कुल वेस्ट की तरफ जाना है तो आप टोटली तौर पर, मुकम्मल तौर पर आप हील अप हो जाओगे, हर चीज़ आपकी ओके हो जाएगी। तो मैं आपको अभी हील करके दिखाता हूँ। ये पोर्टल के पास आप आ जाना है आपने, ठीक है। इसके अंदर आपने एक दफ़ा जाना है, उसके बाद आपने बाहर आ जाना है। तो आप देख सकते हैं हमारी हिट पॉइंट और सब कुछ अपनी लेवलिंग पर आ गया। तो अब मेरे पास <laughs> जाने के लिए नाइट मैराथन अभी सोलह मिनट है, तो वहाँ पे कैसे पहुँचे? तो सिंपल उसका डियर फ्रेंड एक रास्ता है, थोड़ा सा ये बैंक के पास हमने जाना है। यहाँ पे हमें एक पोर्टर मिलेगा जो कि निकलेगा सीधा क्रिस्टल वॉर में। ये देखिए, ठीक हो गया। तो यानिल पास ही है, तो मैं आपके सामने यहाँ पे रनिंग करके जाता हूँ। तब तक के लिए अब वेट करें। अब हमने इस रूम के अंदर जाना, आपको याद ही होगा, इस रूम के अंदर यहाँ। तो डिफरेंट इधर आ गए, इस डोर को ओपन करना है, बड़े डोर को, ठीक है। आगे वाले को भी ओपन करना है। और जहाँ से हमारी क्वेस्ट एंड हुई थी उधर से अगेन आपने स्टार्ट कर देनी है, आगे जाना है थोड़ा सा। इस रूम के अंदर हमने जाना था। आई होप कि आप समझ गए होंगे मैंने क्या किया, ठीक है। इसके ऊपर जाना है, आप वहीं से इस क्वेस्ट का आगाज़ करते हैं। उसके बाद डियर फ्रेंड थोड़ा सा आगे आना है, तो यहाँ पे ये वाले दो रूम होंगे। आपने जो सेकंड वाला रूम है इसको आपने ओपन करना है। यहाँ पे मैं थोड़ा सा कैमरा रोटेट करता हूँ। यहाँ पे एक आदमी होगा जो कि यहाँ पे बिल्कुल मतलब आराम कर रहा होगा या सिक होगा, ये लेट रहा होगा वहाँ, ठीक है। तो आपने क्या करना है, इसके ऊपर क्लिक करके इससे टॉक स्टार्ट करनी है, स्पेस प्रेस करके रखना है। ऑप्शन डियर फ्रेंड यहाँ पे वन या थ्री आप यहाँ पे प्रेस करो, तो मैं यहाँ पे ऑप्शन नंबर थ्री प्रेस करता हूँ। तो कोई भी ऑप्शन आया डजेंट मैटर, कोई मसला नहीं। इसके पास यहाँ पे बहुत सारी अलमारीज और दराज होंगे। आपने ये वाली जो अलमारी है इसको सर्च करना है, मेक श्योर कि आपके पास इन्वेंट्री स्पेस लाजमी खाली हो थ्री से फाइव, ठीक है। तो इसको मैं सर्च करता हूँ तो हमें बुक्स मिलेगी, एक ये बुक मिल गई, ठीक है। उसके बाद डियर फ्रेंड आपने क्या करना है, इसी तरह आपने ये कप बोर्ड जो है इसको भी सर्च करना है, इधर से भी हमें बुक मिल जाएगी। फिर ये दराज है, इसको सर्च करेंगे तो दो चीज़ें हमें यहाँ पे और मिल जाएंगी, ठीक हो गया।
बल्कि थ्री बुक्स और टू चीज़ें वो मिली हैं, जो एक पेपर सा है वाइट स्केच उससे बनवाना है हमें, पोर्ट्रेट साइज़ का है वो, ठीक है, और एक ये ब्लैक कलर का मिला। फिर अब वन बाय वन इन बुक्स को रीड करने की कोशिश करो, ठीक है, बस क्लिक करते जाना है और स्पेस दबाते जाना है इस बुक को भी, ठीक है। फिर ये जो पेपर है इसको क्लिक करके इस बंदे के ऊपर आपने क्लिक करना है, तो आप एक स्केच बना के दोगे, इसको दिखाओगे, ठीक है। ये देखें एक स्केच बन गया। अब डियर फ्रेंड ध्यान से यहाँ पे नोट कीजिएगा, इस जो ड्राइंग बनी है इस पर राइट क्लिक करके डियर फ्रेंड आपने इसको एग्जाम करना है और ये मैसेज आपके पास लाजमी आना चाहिए। ये देखें अ क्लासिक रियलिस्टिक, ये लाजमी आना चाहिए आपके पास। अगर ये ना आए तो दोबारा इसको ड्रॉप करना है, इनको सर्च करना है कबिट को और ये कप, सॉरी ये दराज को, तो ये आपको दोबारा से वाइट पेपर मिल जाएगा। तो ये लाजमी आपके पास आना चाहिए आ क्लासिक रियलिस्टिक, ये वाला, ठीक हो गया। अब डियर फ्रेंड इधर से बाहर जाना है, ठीक हो गया। बाहर तो अब आ गए। अब हमने यहाँ पे एक पब होगा उसकी तरफ जाना है, वो मैं आपको दिखा देता हूँ वर्ल्ड मैप पर। ये इधर पास ही है, यानल के पास ये पब है, तो इधर आपने आ जाना। इस डोर को ओपन करना है, मैं कैमरा रोटेट कर लेता हूँ। इधर एक बंदा होगा बार टेंडर, ठीक है, और जो आपको कप मिला था ये वाला, ठीक है, इसको आपने राइट क्लिक करके यूज़ करना है इस बार टेंडर के ऊपर। और डियर फ्रेंड स्पेस प्रेस करनी है यहाँ पे। फिर डियर फ्रेंड जो रियलिस्टिक आपने ड्राइंग की है आपने इसको भी इसके ऊपर यूज़ करना है, स्पेस प्रेस करके रखनी है। ये क्या करेगा, ये इसको साइन कर देगा। फिर आपने वापस उसी विजिटर के पास जाना जिसकी हमने डोर बेल बजाई थी।
तो अगेन इसके सामने आके डियर फ्रेंड आपने क्या करना है, इस बेल पर क्लिक करना है, वो विजिटर फिर आ जाएगा। स्पेस प्रेस करनी है, ऑप्शन नंबर थ्री यहाँ पे प्रेस करना है। ये सारी बुक्स और ड्राइंग वगैरह ये सब कुछ चेक करेगा और बाद में क्या करेगा ये हमसे आ, मेरा ख्याल है सारी चीज़ें ले लेगा ये। और ये सारी चीज़ें लेने के बाद ये हमें एक पोशन दे देगा। ये आप देख सकते हो एक पोशन इसने दिया। अब क्या करना है, वापस नॉर्थ वाले रूम में जाना है, ठीक। इतनी सीढ़ियों से ऊपर जाना है, उसी रूम में जाना है, सेकंड रूम में जहाँ पे वो सिक मैन पड़ा हुआ है, ठीक है। अब डियर फ्रेंड थोड़ा सा मैं कैमरा रोटेट करता हूँ, यहाँ पे आप देखेंगे एक कप ऑफ टी पड़ा हुआ है। ये जो पोशन है इसको आपने यूज़ करना है, इसके ऊपर स्पेस प्रेस करनी है। उसके बाद आपने एक दफ़ा नीचे जाना है, फिर ऊपर आना है। ये गेम की रिक्वायरमेंट है इस क्वेस्ट की भी, ठीक। अब दोबारा से ऊपर जाना है, अंदर आना है, इससे अब टॉक करनी है, इस पर क्लिक करना है, इस बंदे पर टॉक स्टार्ट करनी है। ऑप्शन नंबर वन, उसके बाद टू, फिर three, option number two and three. So dear friend जो भी ऑप्शन आए डजेंट मैटर, आपने नीचे चले जाना है। अब आपने जाना है, मैं आपको दिखा देता हूँ। अब फाइनल स्टेप है हमारा बॉस फाइट के साथ। तो अगर आप हील अप अभी तक नहीं हुए तो मैंने आपको बता दिया, ड्यूलिंग की मदद से आप क्लिनिक वार्ड जाओ, वहाँ पे पोर्टल में जाना है आपने। तो उधर से डियर फ्रेंड आपने सिंपल आपका सारा रिस्टोर हो जाना है और आप क्रिस्टल वाल चले जाओगे। तो अब हमने Jiggig जाना है, अब हम फाइनल जो है फाइट करनी है बॉस के साथ। तो उसके लिए क्या क्या रिक्वायरमेंट है, वहीं पे मैं ड्यूलिंग की मदद से जाऊंगा। है तो इधर पास ही, लेकिन टाइम वेस्ट ना हो तो मैं चाहता हूँ यहाँ से सीधा क्रिस्टल वॉर। तो इधर से बाहर आते हैं कुछ अपनी की तरफ, ठीक हो गया। तो अब हमने बॉस से फाइट करनी है, तो आप अपनी मतलब उधर क्रिस्टल वार के बैंक से आप अपना रेंजिंग वगैरह सब कुछ आप ले लो, हर चीज़। अब हमने क्या करना है डियर फ्रेंड, अब आपके पास क्या क्या चीज़ें होनी चाहिए, क्या क्या रिक्वायरमेंट होनी चाहिए। अब हमने एक बनाना है बो, ओगर बो बनाना है जो कि बॉस पर ज़्यादा इफेक्ट होगा। वैसे तो और भी चीज़ें कर सकती हैं लेकिन ओगर बो से ज़्यादा इफेक्ट होगा। उसको बनाने के लिए डियर फ्रेंड हमारे पास एक एक्स होना चाहिए जो कि ऑलरेडी मेरे पास है, ठीक है। उसके बाद एक वुल्फ बो होनी चाहिए। उसके बाद मैं ये आपके सामने ही आ गया पेज वगैरह, ठीक है, आप देख ही रहे हो। उसके बाद बो स्ट्रिंग हो आपके पास होनी चाहिए, ठीक हो गया। एरो मेक करने के लिए डियर फ्रेंड आपके पास यहाँ पे काफ़ी सारे ट्री होंगे, ये देखें इन ट्रियों से मुख्तलिफ होंगे, ठीक है। इनके लॉग्स आपने लेने, आपके पास 50 या 100 आपके पास नेल होने चाहिए, एक हैमर होना चाहिए और कुछ फीदर होने चाहिए। तो सबसे पहले मैं क्या करता हूँ डियर फ्रेंड, मैं इधर से ये खाली बोतल होगी इसको मैं गिरा देता हूँ, इसकी कोई ज़रूरत नहीं, तो कुछ लॉग इससे ले लेता हूँ, ठीक। जिन्होंने आ, मेरी लास्ट वीडियो देखी है बिग चौम्पे बर्ड हंटिंग, उसके अंदर मैंने बताया हुआ है कि ये एरो किस तरह से मेक करने हैं। तो मैं जल्दी से इनके ट्री काट लेता हूँ, फिर आपसे दोबारा यहीं पे मिलता। सो डियर फ्रेंड, हम मैंने यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा ये लॉग्स वगैरह काट लिए हैं, आपने बिल्कुल ऐसे काट लेना है। लेकिन उससे पहले अब क्या करना है, आ, एक इन्वेंट्री स्पेस आपके पास लाजमी खाली होनी चाहिए, अगर नहीं तो आप कर लीजिए कोई चीज़, चाहे आप ये खा लीजिए, दो चीज़ें मेरे पास होगी। अब अपने ये Grish के साथ दोबारा से टॉक करनी है, ठीक है। स्पेस प्रेस करके रखना है, ऑप्शन नंबर वन प्रेस करना है, ये आपको एक की दे देगा, ठीक हो गया। फिर दोबारा इससे टॉक करनी है, स्पेस प्रेस करके रखनी है और ऑप्शन नंबर इस दफ़ा आपने टू प्रेस करना है। ये आपको बो बनाने का तरीका बताएगा क्या करना है। हम ऑलरेडी यहाँ पे हर चीज़ कर चुके हैं, सारा की सारी चीज़ें। तो क्या करना है डियर फ्रेंड, नाइफ़ को लॉक के ऊपर क्लिक करना है, दूसरा ऑप्शन दबाना है इस दफ़ा, ठीक है, नंबर टू। सिर्फ एक दफ़ा दबाना, नहीं तो ये बार बार ये जितने भी लॉग हैं उनके बनाना जो है स्टार्ट कर देगा, ठीक हो गया। ये हमें एक बो मिल गया। उसके बाद क्या करना है डियर फ्रेंड, हमारी जो वुल्फ वो है वो खुद ब खुद इसके ऊपर यूज़ हो जाएगी, ठीक। देन डियर फ्रेंड क्या करना है, ये बो स्ट्रिंग है इसको भी इसके ऊपर यूज़ करना है, तो हमारा बन जाएगा एक कॉम्प ऑगर बो, ठीक है। इसको आपने इक्विप कर लेना है। अब डियर फ्रेंड सेकंड नंबर पर हमने मेक करना है यहाँ पे एरो, जो कि मैं पहले बता चुका हूँ। नाइफ़ को यूज़ करना है, लॉक के ऊपर एरो पर क्लिक करना है, तो ये एरो मेक होना स्टार्ट हो जाएंगे।
आप एवा डिवाइस का यूज़ कर सकते हो, उसका बेनिफिट ये होगा डियर फ्रेंड कि आपके जो ये एरो हैं जो आप मेक कर रहे हो वो गिरेंगे नहीं। अगर नहीं है तो कोई मसला नहीं है, आप फिर ऐसे ही यूज़ करो। उसके बाद डियर फ्रेंड क्या करना है, जब हमारी ये शिफ्टिंग होगी इसके बाद आपने इस जो भी है आपके पास ये फीदर इनके ऊपर यूज़ करना है। तो जैसे ही ये कंप्लीट होते हैं उसके बाद आपने नेल्स इनके ऊपर यूज़ करने हैं। तो हमारे जो है एरो यहाँ पे कंप्लीट हो गए हैं। सो फाइनली हमारे एरो यहाँ पे थर्टी सेवन बने हैं, तो आपने इसको भी इक्विप कर लेना है। तो अब क्या करना है, अब डियर फ्रेंड अगेन आपने ईस्ट की तरफ जाना है, वही सेम मेथड जैसे हमने फर्स्ट टाइम किया था, ठीक है। इधर इसको क्रॉस करना है, नीचे जाना है डंजन के अंदर, जैसे कि हम पहले फर्स्ट टाइम जो हम गुजरे थे यहाँ पे जा चुके हैं। यहाँ पे एक डंजन का निशान आएगा, आपने इससे नीचे जाना है। उसके बाद डियर फ्रेंड वेस्ट की तरफ आपने रनिंग करनी है, इस बड़े से हॉल के पास से गुजरना है। आगे आप देखोगे कि आ, लास्ट में जाना है, गुजरते जाना है। लास्ट में आप देखोगे कि यहाँ पे एक डोर आएंगे, दो आएंगे। पहले इसको ओपन करना है, अंदर आना है। अगेन मैं कैमरा रोटेट करता हूँ, इसको भी ओपन करना है, ठीक है, हो गया। अब डियर फ्रेंड इस डंजन के लास्ट में आपने आना है, इधर आके इससे आपने नीचे उतर जाना है, ठीक। अब नॉर्थ की तरफ आपने रनिंग करनी है, बिल्कुल एंड में जाना है आपने इसके। तो यहाँ पे आएगा जी बॉस। मेक श्योर कि आपके पास इन्वेंट्री स्पेस खाली हो। तो इधर आके आपने रुक जाना है इस जगह पर। तो यहाँ पे एक स्टैंड होगा, इसको आपने सर्च करना है तो बॉस आ जाएगा। ये देखिए बॉस आ गया। इसकी सेफ स्पॉट यही है कि आप थोड़ा सा इस कॉर्नर में आ जाएं, तो उसके बाद आप मिसाइल्स यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि ये रेंज के साथ अटैक करेगा, आपने भी इसी के साथ अटैक करना है। तो फाइनली ये किल हो गया यहाँ पे, ठीक है। इधर आना है जल्दी से, हर एक चीज़ इसकी उठा लेनी है।
ठीक, हमें इसकी हर एक चीज़, ये हमें इसकी बोन्स भी मिल गई, हर चीज़ आपने इसकी उठा लेनी है, ये देख सकते हैं आप, ये चीज़ें भी मिल गई, ओके हो गया। अब हमें इफेक्ट भी हुआ है, वो बाद में हम इसको सेट कर लेंगे, डजेंट मैटर, कोई इश्यू नहीं है इसमें। अब डियर फ्रेंड फाइनली हमारी क्वेस्ट यहाँ पे टोटली तौर पर कंप्लीट होगी। बस हमने Grish के साथ जाके टॉक करनी है, लेकिन उससे पहले वहाँ पे जाना पड़ेगा हमें। तो मैं रिंग ऑफ ड्यूलिंग वन टाइम हमारे पास रह गया है, तो मैं जाता हूँ यहाँ पे क्लिनिक वॉर में, ताकि हम रीसेट भी वहाँ पे हो जाएँ और सीधा कैस्टर वॉर में आके निकलेंगे। और Grish से बात करनी है, ऑप्शन नंबर वन प्रेस करना है और हमारी क्वेस्ट वहाँ पे कंप्लीट हो जाए हो जाएगी, ठीक है। और लास्ट में ज़रूर इस वीडियो को देखिएगा, क्योंकि मैंने आपको एक चीज़ बताई है कि क्या करना है, उसका एक पोर्शन मेक करना है, मैं आपको वो बता दूंगा क्या करना है, ठीक है। तो यहाँ पे हम टोटली तौर पे हील अप हो गए। अब वापसी जाना है, यहाँ पे एक और हमें मिलेगा जी पोर्टल, इसके अंदर जाएंगे तो हम सीधा चले जाएंगे कास्टर वार और वहाँ से नीचे की तरफ जाना है आपने और हमारी क्वेस्ट जो है कंप्लीट हो जाएगी। तो ये रहा Grish, इससे बात करनी है, स्पेस प्रेस करना option number one. So dear friend, finally you have completed the Zogre Flesh Eater quest. You are one quest point rewarded के तौर पर मिला है। उसके बाद हम एरो मेक कर सकते हैं एंड डियर फ्रेंड दो हज़ार हमें रेंजिंग एक्स मिला, फ्लैशिंग एक्स भी मिला है, हर्बलो एक्स भी मिला। तो आई होप कि आपको हमारी ये गाइड अच्छी लगी होगी, लेकिन अभी इस वीडियो को बंद मत कीजिएगा। लास्ट में मैं वापस जाता हूँ, यहाँ पे रनिंग करता हूँ, हम जाते हैं बैंक के अंदर और मैं एक काम करके आपको दिखाता हूँ क्या करना है। तो मैं यहाँ से क्या करता हूँ, सीधा विराक जाता हूँ, तो ग्रैंड एक्सचेंज में जा रहा हूँ। सो डियर फ्रेंड, आपको याद होगा जब हमने, मैं यहाँ पे ग्रैंड एक्सचेंज आ गया हूँ, ठीक है। तो जब हमने जंगल पोशन क्वेस्ट की थी तो मैंने दो दो पत्ते और वेल्ड इस तरह से मैंने कहा था आप एक्स्ट्रा ले लीजिएगा कि नेक्स्ट जो क्वेस्ट जितनी भी आएंगी उसमें यूज़ होंगे। तो इस क्वेस्ट में यूज़ तो नहीं होगा, लेकिन इसमें पोशन बनाने का एक मेथड आ जाएगा आपको कि आपने उधर से लिया होगा स्नेक्स के, स्नेक वेल्ड्स, ठीक है, याद होगा आपको, ठीक है। और आपने एक लिया होगा रैग्स, रैग वील्ड्स, ठीक है। तो इसको भी आपने फ्रेश कर लेना। अब पोशन बनाना है हमने, पोशन मेक करना है रिलिकम बॉम्ब, तो क्या करना है, एक पानी की बोतल आपने ले लेनी, वायल ऑफ वाटर। उसके बाद ये स्नेक वीड को क्लीन करके इसके ऊपर यूज़ करना है, ठीक हो गया। उसके बाद ये फ्रेंड इस लीव को भी इसके ऊपर यूज़ कर देना, तो ये हमारा बन जाएगा रिलिकम बॉम्ब, ठीक हो गया। तो ये जो पोशन है, ये ये जो पोशन है डियर फ्रेंड, ये ज़्यादातर वर्क करता है जैसे कि हमारे इफेक्ट हुआ था हेल्थ पर, हम उधर जाकर रिस्टोर हुए थे। अगर ये हमने पहले ही मेक किया होता तो हमें कोई टेंशन नहीं होनी थी। ये जो भी आपको वीकनेस होगी तो अगर इसका एक भी ड्रिंक आप पी लोगे तो आप बिल्कुल सेट हो जाओगे। तो कैसी लगी ये वीडियो अपने दोस्तों के साथ इसको ज़रूर शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को Subscribe करना मत भूलिएगा। थोड़ी सी बोरियत से भरी हुई थी, लेकिन अगर इसके आप ओरिजिनल चीज़ें नेट पर ढूंढोगे यूट्यूब पर तो जो चीज़ें आपको बताई जाएंगी वो आपको बिल्कुल समझ में नहीं आएगी। मैंने चंद एक चीज़ें आपको बताई जिसकी मदद से हमने ये पूरी की पूरी क्वेस्ट को कंप्लीट किया। इंशाल्लाह किसी और भी क्वेस्ट में आपके साथ मुलाकात होगी, तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिएगा जी। अल्लाह हाफिज़।
Hey dear friend, welcome back. तो कैसी लगी आपको ये वीडियो? अगर अच्छी लगी है तो प्लीज़ इसको LIKE कीजिए, अपने दोस्तों के साथ SHARE कीजिए और इस वीडियो को करने के दौरान किसी किस्म की भी कोई भी बाई मिस्टेक हुई हो तो प्लीज़ इस COMMENTS बॉक्स में, वीडियो के COMMENTS बॉक्स में मुझे ज़रूर बताइएगा। तो मिलते हैं किसी और अच्छी सी वीडियो में, तब तक के लिए अपने भाई को इजाज़त दीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।